वो कहते हैं ना, क्यों गम करता है दुख होने से, क्यों गम करता है दुख होने से, जब जीवन की शुरुआत ही हुई है रोने से। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel G K by Pradeep sir पे। और जो बच्चे नए हैं ना, उन जो हरियाणा पुलिस की आर पी एफ की तैयारी कर रहे हैं, तो वो चैनल को सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब जरूर करना। बच्चे बार बार कमेंट कर रहे हैं सर हरियाणा पुलिस की जो छह हज़ार भर्ती है, फिजिकल कब होगा, पेपर कब होगा, क्या सभी सीईटी क्वालिफाई को मौका मिलेगा? तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं बेटा, अभी है ना जैसा जगह जगह है ना यहाँ पर मतलब लोकसभा की दसों के दस सीटों पर ना अब जनता जाग चुकी है, इनका क्या हो रहा है, विरोध हो रहा है। तो हो सकता है ये युवाओं को खुशखबरी देने के लिए ना हरियाणा सीईटी सभी क्वालिफाई युवाओं को हरियाणा पुलिस में मौका दे दे। मैं फैक्ट के साथ बात करूंगा, हरियाणा पुलिस में मौका क्यों मिल सकता है। एक सीईटी क्वालिफाई ना होने से ना कितना देखो ग्रुप छप्पन सत्तावन पर कितना पेच है फंसा, ठीक है, भर्ती कितनी लंबी खिंच गई। अभी तक तो इन बच्चों को ज्वाइनिंग हो जाती, इनकी ज्वाइनिंग हो जाती ना तो बाद में नए सीईटी में भी कोई दिक्कत नहीं आती। पहले ग्रुप डी को ज्वाइनिंग देनी पड़ी तो सारे के सारे जो छप्पन सत्तावन के जो क्रीमी बच्चे थे वो आज बेचारे ग्रुप डी में सिलेक्ट है। मैं नहीं कहता पोस्ट बुरी है, पोस्ट कोई बुरी नहीं होती, लेकिन ना अगर छप्पन सत्तावन पे सारी भर्तियां ग्रुप सी की होती तो बचे हुए हमारे छोटे भाई ग्रुप डी में लग जाते। अब ना डी में लगने वाले बेचारे डी में लगे, छप्पन सत्तावन लटका दिया। तो इससे बचने के लिए ना तो सीईटी क्वालिफाई को हरियाणा पुलिस में मौका मिल सकता है, और इसके लिए आवाज भी उठाएगी कि सभी सीईटी क्वालिफाई को हरियाणा पुलिस में मौका मिले। और कारण बताता हूं, जब मनोहर लाल खट्टर ने एक बार ना, अगर आपको याद है ना, तो घोषणा की थी, I think दो हज़ार बीस में ये घोषणा की थी, हर साल हमें छह हजार हरियाणा पुलिस की भर्ती करेंगे। उस हिसाब से चलो एक भर्ती इन्होंने कर दी, एक हरियाणा पुलिस की रो पीट के पूरी कर पाए हैं तो चार तो चौबीस हजार। अगर ये ना सीईटी क्वालिफाई प्यारे बच्चों, ये हरियाणा तो हरियाणा पुलिस की कर दे, सभी क्वालिफाई को मौका ना दे, चौबीस हजार भर्ती कर दे तो चौबीस हजार हरियाणा पुलिस की भर्ती हो जाएगी, तो अपने आप सीईटी क्वालिफाई सभी बच्चों को मौका मिल जाएगा। तो ये चांस है, क्योंकि ये सरकार है ना, आगे विधानसभा में वो सोचेगी क्या को, कोर्ट केस से बच सकती है। आपकी भी क्या राय है, आप भी कमेंट कर सकते हो। तो मेहनत कीजिए, क्योंकि ना फिजिकल में बहुत से मेरे भाई बहन जो टॉपर है ना वो भी बाहर हो जाएंगे। अभी तक कोई भी बच्चा सीरियस नहीं है, और इसका फिजिकल है ना उस टाइम आएगा जब एक भयंकर गर्मी पड़ेगी। उम्मीद है मई में तो ये इलेक्शन के चक्कर में, क्योंकि जून में रिजल्ट आएगा, तो मान के चलो बेटा ये फिजिकल है ना दस जून के बाद हो सकता है, दस जून, क्योंकि मई में तो ये पेपर में निकाल वो आपके इलेक्शन में बिजी है, ठीक है, और जून में इनका रिजल्ट आएगा लगभग पांच के आसपास, तो आचार संहिता के बाद मेरे हिसाब से यानी जून के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक में ना, यहाँ लिख सकते हो जून के फर्स्ट या सेकंड वीक में आपका क्या होगा, फिजिकल होगा। फिर आपका एग्जाम कब हो सकता है, एग्जाम जहां तक चांस है ना आपका जुलाई महीने में ना, जुलाई के लास्ट में या अगस्त महीने में क्या होगा, हरियाणा पुलिस का एग्जाम होगा। तो फिजिकल जून में, पेपर जुलाई अगस्त में। और आप है ना इस हरियाणा पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो अभी हरियाणा पुलिस की ना पांच से सात दिन में कंप्लीट बुक आ जाएगी, जिसमें सारी की सारी चीजें होगी, कंप्लीट की कंप्लीट बुक आ जाएगी। और चैनल पे बच्चों अभी मतलब है ना हम दिन में लाइव क्लास भी शुरू कर रहे हैं आर पी एफ के लिए और हरियाणा पुलिस के लिए। चैनल सब्सक्राइब कर लेना। और पांच सौ निन्यानवे में बेच है चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। गाइडेंस बैच भी हरियाणा पुलिस के लिए, बहुत से बच्चे इसका फायदा उठा रहे हैं। और ये हरियाणा पुलिस का लाइव बैच भी है, वो लगभग सत्तर परसेंट है लाइव रिकॉर्डेड है, बाकी तीस परसेंट लाइव चल रहा है। दोनों पाँच सौ निन्यानवे अच्छा लगे तो ले लेना, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। हरियाणा पुलिस की भर्ती है ना लगभग यहाँ तो इसलिए इसमें सभी सी ई टी क्वालिफाई को मौका मिल सकता है, क्योंकि अपने इनकी घोषणा की हुई थी। अगर ये नहीं रहेंगे तो विधानसभा में ना लोकसभा में भी इनको इफेक्ट पड़ेगा। और लोकसभा के इलेक्शन को देखते हुए ना विधानसभा का, चलो लोकसभा का इलेक्शन तो ये कह देंगे हमने राम मंदिर बनवाया था, हमने धारा तीन सौ सत्तर खत्म की थी, तो और विधानसभा का इलेक्शन है ना केवल है ना रोजगार के हिसाब से लड़ा जाता है, हमेशा ऐसा होता हुआ आया है। लोकसभा और विधानसभा में दिन रात का अंतर है, तो इतना लोकसभा में विरोध है तो विधानसभा में कितना विरोध होगा। अभी तो दस कैंडिडेट है, फिर तो नब्बे के नब्बे कैंडिडेट का विरोध है होगा। अब जनता जाग चुकी है तो सी ई टी क्वालिफाई को सभी को मौका मिल सकता है। फिजिकल की तैयारी में अगर एक परसेंट नेगेटिव चले ना मिले तो फिजिकल की तैयारी करने में तो कुछ नहीं जाता ना, आप मेंटली फिजिकली फिट जरूर हो जाओगे। तो ये आपके लिए अपडेट थी बेटा, अभी से अच्छे से तैयारी कीजिए। मिल के इस साल हम वर्दी का सपना पूरा करेंगे, चाहे आर पी एफ में हमारी वर्दी हो, चाहे आपकी वर्दी हरियाणा पुलिस में हो। यही अपडेट थी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।